अगर कोई एक्टर या एक्ट्रेस बॉलीवुड में अच्छी फिल्में दे रहा हो तो लोग समझते हैं कि इसका तो मुंबई में एक शानदार घर होगा। लेकिन आपकी इसी गलतफहमी को दूर करने के लिए आज हम आपको उन एक्टर और एक्ट्रेसेस के बारे में बताएंगे जो मुंबई में आज भी किराए के घर पर रह रहे हैं। बॉलीवुड के ग्रीक गॉड कहे जाने वाले अभिनेता htitik roshan ने कई रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया हुआ है। इसके बाद भी अभिनेता ने जुहू में एक किराए के अपार्टमेंट में रहना चुना, जो अक्षय कुमार और ट्विंकल खन्ना के बंगले के ठीक बगल में है। अभिनेता लगभग एक साल से वहां रह रहा है। वो हर महीने आठ लाख पच्चीस हज़ार रुपये किराया दे रहा है। श्रीलंकन ब्यूटी और पूर्व Miss Universe Sri Lanka Jacqueline Fernandez sea face के पांच बेडरूम अपार्टमेंट में रहती हैं, जिसे Bollywood actress Priyanka Chopra Jonas से लीज पर लिया गया है। जैकलीन फिलहाल छः लाख अठहत्तर हज़ार रुपये हर महीने का किराया दे रही है। katrina kaif ने जिस दिन से शोबीज की दुनिया में कदम रखा है, तभी से उनके पास कोई घर नहीं है। कार्टर रोड पर सिल्वर सैंड्स अपार्टमेंट में रहने से लेकर बांद्रा में किराए के पेंट हाउस तक katrina kaif हमेशा एक किराएदार रही हैं। katrina kaif पंद्रह लाख रुपए हर महीने किराए के देती हैं। परिणीति ने अपने बॉलीवुड करियर की शुरुआत film ladies versus Ricky Bahl से की थी। अम्बाला गर्ल परिणीति अभी भी अपने सपनों का घर ढूंढ रही है, लेकिन उसके पास उसे खोजने का समय नहीं है, इसलिए अभी भी वो मुंबई में दो बेडरूम के अपार्टमेंट में किराएदार हैं। टॉलीवुड एक्टर विद्युत जामवाल ने 2012 में फिल्म फोर्स के साथ बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपनी शुरुआत की। उन्हें बॉलीवुड के न्यू एज के एक्शन हीरो के रूप में भी जाना जाता है। विद्युत जामवाल प्रॉपर्टी खरीदने में पैसा नहीं लगाना चाहते हैं और इसलिए वो किराए के अपार्टमेंट में रह रहे हैं।